दोस्तों, कई बार क्या होता है कि लोग हमारी बेइज्जती करने के लिए हमें एक दो थप्पड़ मार देते हैं। इस स्थिति में अगर कोई व्यक्ति किसी को एक दो थप्पड़ मार देता है जिससे उस व्यक्ति की बेइज्जती होती है तो उसके खिलाफ कार्रवाई कैसे करवाई जा सकती है, आज की इस वीडियो में बताने वाला हूं। क्योंकि एक थप्पड़ मार देना कोई बहुत बड़ा क्राइम नहीं होता है। लोगों के दिमाग में होता है कि एक थप्पड़ मार दिया है तो इसकी क्या एफआईआर लिखाई जाए, इसके खिलाफ क्या कार्रवाई करवाई जाए, लेकिन उसके खिलाफ भी कार्रवाई करवाई जा सकती है अगर आपकी बेइज्जती हुई है थप्पड़ मारने से। कोई थप्पड़ मारेगा तो आपकी बेइज्जती होगी ही। तो दोस्तों आइए इस वीडियो में समझते हैं कि अगर कोई व्यक्ति थप्पड़ आपको मारता है, किसी भी प्रकार से आपके ऊपर बल का प्रयोग करता है जिससे आपकी बेइज्जती होती है, तो उसके खिलाफ कैसे कार्रवाई करवाई जाए। तो दोस्तों नमस्कार, मेरा नाम Om Prakash Shandilya है और आप देखना शुरू कर चुके हैं Shandilya school of law. दोस्तों, अगर कोई व्यक्ति किसी व्यक्ति को थप्पड़ मारता है या अन्य किसी प्रकार से बल का प्रयोग करता है जिससे कि सामने वाले व्यक्ति की बेइज्जती होती है, उसे थोड़ा शर्म महसूस होता है, उसकी बेइज्जती हो जाती है, तो इस प्रकार का मामला भारतीय दंड संहिता की धारा 355 के अंतर्गत आता है। दोस्तों आईपीसी का सेक्शन 355 कहता है कि assault और criminal force with intent to dishonour person otherwise than on grave provocation. Hindi में समझिए आप, गंभीर प्रकोपन होने से अन्यथा किसी व्यक्ति का अनादर करने के आशय से, अनादर करने के आशय से उस पर हमला या आपराधिक बल का प्रयोग किया जाता। अब कोई व्यक्ति अगर आपकी बेइज्जती करने के लिए आपके ऊपर थप्पड़ मार देता है या अन्य किसी प्रकार से बल का प्रयोग करता है और उससे आपकी बेइज्जती होती है, अब कोई थप्पड़ मारेगा तो बेइज्जती होगी ही, अगर चार लोगों के बीच में मारता है तो और ज़्यादा बेइज्जती होती है। तब इस स्थिति में अगर आप उस व्यक्ति की कंप्लेंट पुलिस थाने में दर्ज करवाएंगे तो उसके खिलाफ आईपीसी की धारा 355 के अंतर्गत मुकदमा पंजीकृत होगा। अब आईपीसी की धारा 355 के अंतर्गत जब उसके खिलाफ मुकदमा दर्ज होगा तो ट्रायल चलेगा और अगर उसे दोषी माना गया तो दोस्तों आईपीसी की धारा 355 में दंड का जो प्रावधान है वह है 2 साल का कारावास या जुर्माना, या कारावास और जुर्माना दोनों। तो अगर कोई भी व्यक्ति इस आशय से आपके ऊपर प्रहार करता है, कोई भी आपराधिक बल प्रयोग करता है, यानी आपको थप्पड़ मारता है जिससे आपकी बेइज्जती हो जाती है, तब इस स्थिति में आप उसकी कंप्लेंट पुलिस स्टेशन में दर्ज करवाइए। भारतीय दंड संहिता की धारा 355 के अंतर्गत मुकदमा पंजीकृत होगा और उसे, उस व्यक्ति को 2 साल की जेल भी हो सकती है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं यह वीडियो आप सभी के लिए हेल्पफुल रहा होगा। आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली प्रॉब्लम सॉल्विंग वीडियो में। तब तक आप सभी लोग अपने स्वास्थ्य का ख्याल रखिए, कानून की जानकारी, अपने अधिकारों की जानकारी इस चैनल के माध्यम से लेते रहिए, मामलों से बच के रहिए। I love you all. जय हिंद, जय भारत।